एथियासिक मद्दान और प्रचंड वहुवत अभूत पर विश्वास और समर्थन भारतिय जनता पार्टी को इस 2023 के विधानसवा चुनाव में जनता का अपूर समर्थन मिला है जनता चल पड़ी है मोदी जी और भाजवा के साथ विश्वास है मोदी जी और कमल पर और यही विश्वास जो 2019 के लोगसवा चुनाव में मैंने अपनी आखों से देखा है लोग स्वेम अपने साथनों से चल कर निकले मदान के अंदर पर आये वासपा को वोड दिया और फिर गड़ पर चले गए वैसा का वैसा माहूल वैसा का वैसा वाताउन वैसा का वैसा विश्वास अभी 2030 के विधानसवा चुनाव में मैंने गखा है क्या लगता वीसा कितना मानती हूँ इतना मानती हूँ कई तरह के प्रियास किये कई अध्कंडे अत्म समय तक अपनाने का प्रियास किया कई फर्जी आईडी भी बनाई की जैसा मुझे आज जानकारी में आया लेकिन जनता मन बना लेती है कॉंग्रेस की विदाई का और भाश्वा के आने का तो फिर एसे हद्गंडे नहीं चलते छुटबुट प्रयास किये कई तरह के हद्गंडे अपनाए लेकिन आपने 5 साल जो पाप किया है उस पाप की सजा लोगों ने उस EVM पर कमल का बटन दबा कर निकाली है विश्वास जताया है भारती जनता पार्टी के उपर विश्वास जताया है डबल इंजन की मोधी सरकार के उपर और यही विश्वास है कि मद्दान का प्रतिशत भी बड़ा और भाज़पा को अभूत पूर समर्थन स्नेय और आशिरवाद भी देए। करने का वह गुस्सा था महिला की शुरुक्षा नहीं कर पाने का और विश्वास था मोदी जी और भारती जनता पार्टी के उपर कि जो उन्होंने कहा वो करके दिखाया गैलो जी वह स्वेम आकलन उन्होंने अपना कर लिया है लेकिन मैं जरूर कहूंगा कि बादा खिलाफी करना राजस्थान की जनता कभी बरदास नहीं करते हैं सब जीत मान रहे हैं तो क्या सीम के चेहरे पर अब चर्चाश पर जहीं है देखिए ये पार्लियमेंटरी बोर्ड का काम है रवेशित में बहुत अच्छा होगा अज ही मीटिंग है किस पात को लेकर क्या फीडबेक शास झाटेने को लेकर है यह बहुत है कि पार्टी के हजारों लग वहास कारीकरतां ने भारती जनता पार्टी के समर्थन के लिए रात दिन मेहनत की हर गर तक कमल पहुचाने का और हर मद्दाता को मद्दान के अंदर तक पहुचाने का काम किया और उसी years year не mouse season और परिश्रम के कारण आज ये इतना प्रतिशत मद्दान हुआ है और भारती जनता पार्टी प्रसेट भाहमस से जीज रही है तो यहां भी जो हमारे कारिकर्ता और आदिल लगे थे उनके साथ आज गेट टूगेदर मिलने